पार्ट ए के बारे में आप लोग लिखेंगे। चलिए, तो हिस्ट्री ज्योग्राफी का रिवीजन करते रहिए और हम जो है थोड़ा सा लिखने के बारे में बात करते हैं कि लिखना कैसे। आपकी जो लिखा हुआ है आपका खुद अगर आप पढ़ पाते हैं और खुद को समझ में आता है और खुद को अच्छा लगता है, आपका लिखा हुआ खुद का खुद को समझ पाना, यानी कि आप खुद समझ पाते हैं कि नहीं पाते हैं, खुद को अच्छा लगता है कि नहीं, या वैसा ही आप लिखते रहना चाहते हैं या फिर सुधार चाहते हैं। तो जब आप कोई चीज लिखते हैं, किसी प्रश्न का उत्तर लिखते हैं, तो स्वयं को कितना संतुष्ट पाते हैं, उस सेटिस्फेक्शन आपके अंदर है कि नहीं है, ये देखना पड़ेगा। तो सेटिस्फेक्शन दो तरह से आता है। एक तो आपको जितना ज्ञान आपका अभी है वर्तमान में, उसके आधार पर सेटिस्फेक्शन आता है कि आपको जितना नॉलेज है उसके हिसाब से आपने बहुत अच्छा लिखा, क्योंकि आपको नॉलेज ही उतना है तो सेटिस्फेक्शन आ जाएगा उसमें। एक किसी को ज्यादा नॉलेज है तो वो उतना जल्दी सेटिस्फाई नहीं होगा। तो आपकी कॉपी चेक करने वाले बहुत ज्यादा नॉलेज वाले लोग हैं या साधारण नॉलेज वाले लोग हैं, ये उस पर निर्भर करेगा। तो ये थोड़ा सा लक भी है कि जैसे आपने अपने कॉलेज में देखा होगा, स्कूल में देखा होगा कि आपके स्कूल में 20 टीचर हैं, उन 20 टीचर में एक टीचर बहुत तेज है, बहुत ही तेज, वो सारे काम भी करता है स्कूल के, प्रिंसिपल के रूम में भी वही घुसा हुआ रहता है, जब भी कोई इंस्ट्रक्शन देने होते हैं तब भी वही सामने आता है, जब कोई गेस्ट आता है आपके यहाँ तब भी वो उनसे वही बात करता रहता है, स्कूल में जब इंस्पेक्शन होता है तभी वही टीचर खड़ा होता है। और आप लोगों को अगर कोई दिक्कत है स्कूल में तो भी आप सब लोग जाकर के उसी से बोलते हैं, या वैसे 2-3 टीचर हो सकते हैं, ये एक होता है 20 में से, लेकिन कॉपी तो सभी लोग चेक करते हैं। ऐसा तो नहीं है कि जब कॉपी चेक करने की बारी आती है तो एक ही व्यक्ति कॉपी चेक करता है, बीसों लोग चेक करते हैं। उसमें से 3-4 लोग 20 में से इतने डफर हैं कि जिनका आईक्यू आपसे भी कम है, पढ़ने वाले बच्चों से भी कम, उनकी हालत बहुत खराब है, उनको कुछ नहीं आता, उनसे कभी कोई नहीं पूछता, उनकी सब हंसी उड़ाते रहते हैं, बल्कि उन पर दया ही करते हैं, उनसे कोई कुछ पूछता ही नहीं, उनको मालूम है कि इनको कुछ आता भी नहीं, कई बार वो स्वीकार भी कर लेते हैं। तो क्या लगता है आपको कि उन लोगों से कॉपी चेक नहीं करवाई जाती होगी? उनसे भी करवाई जाती।
तो कॉपी चेक करने वाले जो लोग हैं वो बड़े मिक्स हैं। आपकी कॉपियां कोई भी व्यक्ति चेक कर सकता है, कम आईक्यू वाला भी हो सकता है, सब्जेक्ट का बहुत ज्यादा जानकार भी हो सकता है। तो आपको कैसा लिखना चाहिए कि जिससे वो सेटिस्फाई हो जाए, तो ये गैम्बल है, ये जुआ जैसा हो जाएगा कि आपका लक रहेगा कि आपकी कॉपी किसके पास जाती है। आपकी उसी लेखनी पे कोई व्यक्ति इंप्रेस हो सकता है। तो हमको एक मीडियम लेवल जो है वो अख्तियार करना होगा। जैसे आपने बीएससी बायोलॉजी किया है तो बीएससी करने वाले लोगों के लिए बायोलॉजी जो है वो बहुत सरल होगा, या 11th 12th में आपने बायो पढ़ा है तो बहुत सरल होगा। तो तब आप डीएनए के बारे में लिख रहे होंगे, कोशिका के बारे में लिख रहे होंगे तो बहुत अच्छा लिख सकते हैं और सामने वाले को इंप्रेस कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लिया जाए आप बायो फील्ड से नहीं है तो फिर डीएनए और सेल के बारे में कैसे लिखेंगे, कितना लिखेंगे, कितना पढ़ेंगे कि सामने वाला इंप्रेस हो जाए, हमको मार्क्स दे जाए। तो वो मिनिमम वाला आपको निकाल के रखना पड़ेगा। उसके लिए हम लोग एनसीईआरटी का लेवल मानते हैं। सबसे पहले 12वीं तक की जो एनसीईआरटी की किताब है, खास करके 10वीं तक की जो एनसीईआरटी की किताब है, वो जितना किसी विषय के बारे में लिखती हैं वैसा आपको लिखना आना चाहिए। क्योंकि डीएनए, कोशिका, क्रोमोसोम, वैक्सीन, एमआरएनए वैक्सीन, ये ऐसे विषय हैं, कोविड, जिसमें जितनी विशेषज्ञता होती है वो उतना बढ़िया लिखता है। लेकिन उधर हम पॉलिटी में चले जाएं तो पार्लियामेंट, पार्लियामेंट क्या होती है, लोकसभा की संरचना क्या है, इसमें कोई बहुत ज्यादा विशेष योग्यता नहीं होती। या पार्लियामेंट में रोज रोज कोई ऐसे इन्वेंशन, डिस्कवरी या वैज्ञानिक नहीं लगे हुए हैं कि रोज रोज उसका जीके बदल जाता हो। तो मैं जो अभी आपको पहले बता रहा था उसमें बायोटेक्नोलॉजी में चले जाएंगे तो बहुत डीप में हो जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं पार्लियामेंट की, लोकसभा की संरचना की, विधायक क्या होता है, सांसद क्या होता है, इसके बारे में जब हम बात करते हैं तो वो फिक्स होता है नॉलेज। उसमें आर्ट्स वाला व्यक्ति जिसने पॉलिटिकल साइंस पढ़ा है वो भी, और जिसने नहीं पढ़ा है वो भी बराबर ही होते हैं, कोई बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता। जैसे बजट कैसे बनता है, तो थोड़ा सा बजट जो है बड़ा स्पेसिफिक हो जाता है, क्योंकि जो इकोनॉमिक्स के लोग हैं या जो पॉलिटी को बहुत डीप में पढ़ते हैं या संसद की कार्रवाई को बहुत नजदीक से कवर करते हैं हमेशा, तो उनको बजट के बारे में थोड़ी ज्यादा जानकारी होती है। बाकी लोग एक आर्टिकल लिख देंगे, ये कर देंगे। तो हम लोगों को एक सामंजस्य बिठाना पड़ेगा कि हम अपनी प्रारंभिक जानकारी उनको दें या फिर हम थोड़ी विशेष योग्यता उसमें दिखाने की कोशिश करें। तो आप लोगों से ये अपेक्षा की जाती है कि आप ग्रेजुएट हैं तो सामान्य जानकारी सबके बारे में रखते होंगे।
एक सामान्य जानकारी आपको लिखनी है। पहले मैंने फैक्चुअल, कंसेप्चुअल और उस हिसाब से आपको उत्तर लिखना बता दिया है पिछली क्लास में कि कैसे फैक्चुअल आंसर लिखते हैं, कंसेप्चुअल आंसर कैसे लिखते हैं, कितना वेटेज आंसर का किसमें होना चाहिए। आज मैं बता रहा हूं कि आपको किस प्रकार की इंफॉर्मेशन जो है उसका लेवल क्या होना चाहिए, इंफॉर्मेशन का लेवल क्या होना चाहिए। अब बहुत ज्यादा लेवल की इंफॉर्मेशन दोगे अच्छी बात है, लेकिन क्वेश्चंस फिर नहीं छूटना चाहिए। अधिकांश बच्चे जो बाहर हो जाते हैं वो क्वेश्चन छूटने से हो जाते हैं। अगर आप बहुत विशेष योग्यता रखते हैं और बहुत ज्यादा जानकारी देते हैं तो आपके क्वेश्चन छूटने की संभावना रहती है, क्योंकि लिमिटेड टाइम में आपको सारे क्वेश्चंस के आंसर लिखने हैं। तो हम लोगों को अभी से प्रैक्टिस करनी है कि हम इस आंसर को किस लेवल पे लिखेंगे। तो जैसे पौधे के महत्वपूर्ण भाग होते हैं, हमारे शरीर के महत्वपूर्ण भाग होते हैं। पौधे में महत्वपूर्ण भाग क्या होता है? तना होता है, जड़ होता है और पत्तियां होती हैं, फूल होते हैं। ये पौधे के महत्वपूर्ण भाग हैं। तो यदि कोई बोलता है कि पौधे का वर्णन कीजिए, तो हमारा उत्तर इतना संतुलित होना चाहिए कि हम 4 भाग बनाए हैं, 5 भाग बना रखे हैं। अगर हमने पौधे के कि हमने तना बना रखा है तो तने के बारे में भी हम 30 शब्द लिख सकें, जड़ के बारे में भी 30 शब्द लिख सकें और पत्तियों और फूल के बारे में भी 30-40 शब्द लिख सकें। ऐसा करके 100 शब्दों का अपना एक आंसर होना चाहिए। मैंने सरल सा एग्जाम्पल दिया आपको। पौधे का वर्णन करो तो पौधे का वर्णन यह है कि इसमें जड़ होती है और जड़ में ये मुख्य भाग होते हैं। जड़ इस प्रकार से होती है, तना जो होता है वो ऐसा होता है और उसके ऊपर पत्तियां होती हैं और टहनियां होती हैं और फिर पत्तियां होती हैं और फिर उसके ऊपर फूल पाए जाते हैं, फल लगते हैं। ये किसी भी पौधे का एक वर्णन हो गया। तो ऐसे किसी भी आंसर का आपका एक संतुलित वर्णन होना चाहिए। जब आपसे कहा जाए कि भारत की विदेश नीति के बारे में समझाइए, तो विदेश नीति के पार्ट्स आपको समझ में आने चाहिए। जितना आपको पौधा समझ में आ रहा है और पौधे के भाग समझ में आ रहे हैं, वैसे भी भारत की विदेश नीति के भाग समझ में आने चाहिए कि भारत की विदेश नीति के कितने भाग हैं। अगर आप अधूरा लिखेंगे, जैसे पौधे का वर्णन लिखा और आप केवल जड़ लिख के बैठ गए और सीधा पत्तियों पे चले गए, तो आपका जो लेवल है वो समझ में आ जाएगा कि इनको ठीक से नहीं पता पौधे के बारे में। ठीक वैसे ही विदेश नीति के बारे में जब आप ऐसी हरकत करेंगे तो फिर पकड़ा जाएंगे। तो ये कैसे पता चलेगा? ये जब हम फॉरेन पॉलिसी पढ़ेंगे, इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ेंगे, तब उसमें हम पढ़ते हैं विदेश नीति के प्रकार पढ़ते हैं, भारत की विदेश नीति के मुख्य तत्व पढ़ते हैं। हमारे नोट्स में पहले ही पेज पे दिया हुआ है। जब आप इंटरनेशनल रिलेशन वाला नोट्स उठाएंगे उसमें पहले पेज पे दिया हुआ है कि विदेश नीति के क्या तत्व हैं, विदेश नीति के कौन कौन से अंग होते हैं। तो ये कुछ चीजें हैं वो आपको पढ़ना पड़ेगी। आप कहेंगे सर जैसे पौधे के बारे में हम जानते हैं, क्या वैसे अचानक से किसी का उत्तर नहीं लिख सकते?
अचानक से आप उत्तर तो लिख सकते हैं, लेकिन उसमें उटपटांग कुछ लिखेंगे तो फिर पकड़ा जाएंगे। देखिए ऐसे जब हम पकड़ाते हैं तो फिर दिक्कत आती है, फिर मार्क्स हमारे कम हो जाते हैं, फिर हम कंपटीशन से बाहर हो जाते हैं। तो पहले जो मैं बता रहा था वो बहुत नॉलेज वाली बात बता रहा था, एक तरह से बहुत डीप गहराई वाली बातें थी कि कंसेप्चुअल है, फैक्चुअल है। आज मैं बात कर रहा हूं उत्तर लेखन की बिल्कुल सामान्य प्रक्रिया से कि आपका उत्तर जो है वो जो आप लिखेंगे उसमें सामान्य जानकारी कौन कौन सी देंगे। तो सबसे पहले सामान्य जानकारी आपको आनी चाहिए, फिर उसके बाद में विशेष जानकारी कुछ है तो विशेष स्टार लगा के या महत्वपूर्ण उसको बिंदु बना करके नीचे आप बॉक्स बना करके भी दे सकते हैं, गोला बना के भी दे सकते हैं, उसके अंदर दे सकते हैं। तो उत्तर लिखने की जो कला है उसमें सबसे पहले डेफिनेशन आती है, व्याख्या आती है, यानी जो शब्द लिखा हुआ है उसका मतलब क्या है, अर्थ क्या है। इसलिए आप किसी भी विषय की शुरुआत करते हैं तो पहली यूनिट होती है अर्थ और विषय क्षेत्र, सब्जेक्ट एरिया क्या है उसका, अर्थ क्या निकलता है। तो सबसे पहले प्रश्न का अर्थ लिखना है, तो आप प्रश्न के उत्तर के अंग लिख सकते हैं कि उत्तर किस प्रकार का होना चाहिए, उत्तर को कैसे डिजाइन करना चाहिए। तो उत्तर को डिजाइन करने के लिए सबसे पहले मीनिंग होता है, फिर उसका स्कोप या विषय क्षेत्र होता है, किसके बारे में है वो। अगर उत्तर आपको बहुत ही संक्षिप्त लिखना है तो फिर ये सब आपको करने की जरूरत नहीं होती है, सीधा उत्तर लिखा जाता है। लेकिन अगर 100 शब्दों का है तो आपको सबसे पहले उसका अर्थ लिख करके, उसका विषय क्षेत्र लिख करके और फिर उसके पार्ट्स के बारे में जो अंग आपको अभी बताए थे, है ना। तो अर्थ और विषय क्षेत्र को देते समय में आप बीच में परिभाषा भी डाल सकते हैं कि उसकी परिभाषा क्या है। 100 शब्दों वाले में कोई एक परिभाषा हमको देनी चाहिए, 100 शब्दों वाले में केवल एक परिभाषा देनी चाहिए। लेकिन जब 300 शब्दों का पेपर उत्तर हो, 250 शब्दों का हो, तो 2 या 3 परिभाषाएं भी आप महत्वपूर्ण परिभाषाएं दे सकते हैं। उसके बाद कोई कोट, कोई कथन किसी विशेष व्यक्ति का अगर आवश्यक लगे तो ये उत्तर की प्रश्न की डिमांड पर डिपेंड करेगा कि प्रश्न जो है वो क्या कोई व्याख्या मांग रहा है, कोई कोट मांग रहा है, तो वो आपको इकट्ठे करने चाहिए। कोट्स जो है ना उनको लिखने की आदत होनी चाहिए। कई बार हम सुन लेते हैं, हमको अच्छा लगता है, लेकिन हम लिख के नहीं देखते हैं, तो परीक्षा में हम यूज नहीं कर सकते। अगर आप 4 बार मेंस देते हैं तो मुझे लगता है कुछ कोट्स ऐसे, ऐसे होते हैं जिनको आप हर साल 2 से 3 बार लिखते हैं और चारों साल लिखते हैं, इसका मतलब वो काम के हैं। जैसे power corrupts and absolute power corrupts absolutely, यानी कि ताकत भ्रष्ट करती है और अधिक ताकत और अधिक भ्रष्ट करती है, यानी जितनी ज्यादा ताकत देते हैं उतना ज्यादा भ्रष्टाचार होता है। इसका मतलब डिसेंट्रलाइजेशन होना चाहिए।
पावर का डिसेंट्रलाइजेशन, पावर डेलीगेट होने चाहिए। एक आदमी में जब पावर आता जाता है, ज्यादा पावर आता जाता है, तो भ्रष्टाचार बढ़ता जाता है, करप्शन बढ़ता जाता है, व्यक्ति और करप्ट होता जाता है, ज्यादा से ज्यादा करप्ट होते जाते हैं। इसका मतलब ये कितना काम की चीज है। कभी आपको लोकतंत्र पूछे, भ्रष्टाचार पूछे, कभी फोर्थ पेपर में ईमानदारी की परिभाषा देनी हो, भ्रष्टाचार का देना हो, डिसेंट्रलाइजेशन का देना हो, पंचायती राज देना हो, यानी किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न आता है तो ये एक्टन का ये कोड जो है ये आप वहां डाल सकते हैं। एक्टन ने ये कहा था, तो इसको आप यूज कर सकते हैं। और इसको एक बार यूज नहीं करोगे आप, फर्स्ट पेपर में भी करोगे, सेकंड में भी करोगे, थर्ड में भी करोगे, फोर्थ में भी करोगे, ऐसे वाले पेपर में भी करोगे। अच्छा, सब लोग अलग अलग कॉपी चेक कर रहे हैं, इसलिए ऐसा मत सोचे कि ये उसको पता चल जाएगा इसने फर्स्ट पेपर में यूज किया था। नहीं नहीं, उसको कुछ पता नहीं चला। फर्स्ट पेपर की कॉपी चेक करने वाला अलग आदमी है। और किसी को अगर मान लीजिए सेम व्यक्ति भी है, कभी किसी ने व्यवस्था कर दी कि चलो आप ही सेकंड की भी चेक कर देना, तो उसको ये पता नहीं चलेगा कि ये हैंडराइटिंग उसकी थी पिछली बार, क्योंकि वो तो 3-4 दिन पहले कॉपी चेक की होगी। ऐसे किसी को हैंडराइटिंग याद नहीं रहती, हजारों कॉपियां होती है, किसको हैंडराइटिंग याद रहेगी। आप उसकी चिंता मत करना कि फर्स्ट पेपर वाली चीज सेकंड पेपर में लिखेंगे कि नहीं। नहीं, एक ही चीज को आप कई पेपर में लिख सकते हो, अलग अलग पेपर में सब में लिख सकते हो। हिंदी में फिर आप लिख लोगे उसको, निबंध लिखना पड़ा हिंदी में और कुछ व्याख्या करनी पड़ी, वहां जाके फिर लिख दोगे। ये प्रभावित करती है चीज। आप कहोगे ये तो बहुत साधारण चीज है। ऐसी एक चीज आप जो पढ़ते हो कि महात्मा गांधी जो लिखते हैं, इंग्लिश में भी कोट याद कर लीजिए, हिंदी में भी, कि लालच को पूरा नहीं किया जा सकता, आवश्यकताओं को पूरा किया जा सकता है। नीड्स जो होती हैं वो फुलफिल हो जाती हैं। महात्मा गांधी कहते हैं ना कि आवश्यकताएं तो पूरी कर सकती हैं हमारी प्रकृति, नेचर जो है, मदर नेचर आवश्यकताएं पूरी कर सकती है, हमारी लालच को पूरा नहीं कर सकती। तो ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट में आ जाएगा, रिन्यूएबल एनर्जी में आ जाएगा। तो कोर्स आपको बहुत काम आते हैं। ऐसे 30-40 कोट्स आपको बना के रखना चाहिए, सफिशिएंट है 30-40। 10 आप कहेंगे 10, हाँ 10 भी पर्याप्त है, लेकिन फिर उसमें रिपीटेशन एरर आएगी, आप बार बार रिपीट करते हुए देखेंगे अगले प्रश्न में फिर कहीं मान लीजिए एक ही पेपर में आपको 6-7 प्रश्न ऐसे हैं कि आपको कोट की जरूरत है, तो फिर आपको दिक्कत आ जाएगी। तो इसलिए आप थोड़ा 30-40 कोट जो है वो निकाल के रखिए। उसमें एरिस्टोटल के भी हो सकते हैं, उसमें महात्मा गांधी के हो सकते हैं, उसमें स्वामी विवेकानंद के हो सकते हैं, राम मनोहर लोहिया के हो सकते हैं। तो जो हमारे अच्छे थिंकर्स हैं, भारत के बड़े नेता हैं, बड़े जानकार लोग हैं, उनके कोट्स जो है आपको रखना चाहिए, ये काम कर सकते हैं।
फिर और क्या उत्तर की डिमांड है। इसके बाद आएगा आपका अध्ययन, जो आपने अध्ययन किया। अगर इतना व्यवस्थित जमाना भी आप सीख गए तो भी बहुत फर्क पड़ता है। एक सिंपैथी जागती है आपके प्रति कि आप सिस्टमेटिक आदमी हैं, आपको समझ आता है कि उत्तर का लेखन कैसे करना। कई लोग शुरुआत एकदम ऐसे पत्थर मार तरीके से शुरुआत कर देते हैं उत्तर लेखन की, जैसे ही प्रश्न पड़ा एकदम लिखना शुरू कर देते हैं, उसको समझ में नहीं आता है करना क्या चाहिए था, उसकी फाउंडेशन कैसे जमानी थी, इंप्रेस कैसे करना था। तो वो लोग फिर कम नंबर पाते हैं। लेकिन जो लोग एक नींव बनाते हैं और उत्तर को, हालांकि लंबी चौड़ी भूमिका नहीं बनानी है, लेकिन अर्थ तो लिखना पड़ेगा कि पूछा क्या गया है, जो प्रश्न की डिमांड है उस डिमांड को तो पूरा करना पड़ेगा। और जब आप इस प्रकार से डिमांड को पूरा करते जाते हैं और किसी जगह पर जाकर के अटक भी जाते हैं तो भी आपके प्रति एक सद्भावना जागती है कि आप सिस्टमेटिक व्यक्ति हैं, आप अच्छे व्यक्ति हैं। ठीक है, अभी आपकी पढ़ाई नहीं है, आपका ज्ञान नहीं है। कुछ लोगों के बारे में ये कुछ लोगों का मत ये होता है कि आपको उत्तर में कौन कौन सी चीजें देनी चाहिए, नहीं देनी चाहिए। अगर आपकी जानकारियां कमजोर हैं, और देखिए असत्य जानकारी तो नहीं देनी चाहिए, ये बात तो सही है, इससे मैं भी सहमत हूं कि कोई भी जानकारी असत्य नहीं होनी चाहिए, लेकिन जानकारी कमजोर हो सकती है, बात समझ में है ना, कमजोर जानकारी दी जा सकती है, लेकिन कमजोर जानकारी देने से भी प्रभाव पड़ेगा। परंतु हम जिस पेपर को देने जा रहे हैं वो एक तरह का वाणिज्य है, एक तरह का व्यापार है। इसकी व्यापार से तुलना कीजिए। खास करके किसी दुकान पे जब आप जाते हैं और किसी को 10 रुपया देते हैं दुकान वाले को, मान लीजिए चीनी 40 रुपए में मिल रही है और आपने 10 रुपया दिया, तो वो ये नहीं कह सकता है कि आपने चूंकि 10 रुपए दिए हैं इसलिए मैं आपको कुछ नहीं दूंगा, आपको 40 रुपए देने थे। वो ये नहीं कहा, उसको 10 रुपए की चीनी देना है क्योंकि आपने 10 रुपया दिया। ठीक वैसे ही आपका पेपर भी एक प्रकार का वाणिज्य है। इस जमाने में वाणिज्य है। किसी जमाने में जब गुरु शिष्य परंपरा थी और गुरुओं का आदर था और आपने उत्तर दिया तो गुरु 0 नंबर भी दे सकता था। वो तो पिटाई भी लगाते थे ना पहले, आपने देखा कि खूब पीटते थे गुरु लोग, छड़ी रखते थे और खूब पिटाई होती थी, जम के पिटाई होती थी, सुताई होती थी।
पहले का जमाना था ऐसा, लेकिन आज के जमाने में यदि कोई पिटाई लगा दे तो गुरु जेल जाएगा, उसके खिलाफ जो है वो पुलिस में FIR हो जाएगी। तो आज के जमाने का गुरु जो है वो कानून से संचालित होता है, ध्यान रखिए। तो आज के जमाने की शिक्षा एक व्यापार जैसा हो गई है, और शिक्षा जब व्यापार हो गई है तो फिर पढ़ाई लिखाई में भी श्रद्धा और जीरो का कोई जगह नहीं है। अगर आपने उत्तर अटेम्प्ट किया है तो उसका मार्क्स मिलेगा। अगर आप रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में ये पूछा जा रहा है कि रविंद्रनाथ टैगोर की राष्ट्रवादी विचारधारा के बारे में आप क्या जानते हैं, और मान लिया जाए आपको प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है और आप रविंद्रनाथ टैगोर की राष्ट्रवादी विचारधारा के बारे में कुछ नहीं लिख रहे हैं, लेकिन अगर आप लिखते हैं 100 शब्दों में कि रविंद्रनाथ टैगोर एक राष्ट्रवादी कवि थे या राष्ट्रवादी व्यक्ति थे, कुछ भी लिख रहे हो आप, और उन्होंने गीतांजलि लिखी थी और उनको नोबेल प्राइज मिला था और उनको भारत रत्न भी मिला था और उनको ये था वो था, अब वो तमाम बातें बंगाल से शांति निकेतन के जो जो आपको जानकारी है रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में, क्योंकि वो फॉल्स जानकारी तो नहीं है, गलत तो नहीं है, और आप गुमराह करने की कोशिश भी नहीं कर रहे, क्योंकि ये बात तो रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में ही कही जा रही है। बस ये है कि आप ये नहीं बता पा रहे हैं कि उनकी राष्ट्रवादी विचारधाराएं कौन कौन सी थी या वो राष्ट्रवाद के बारे में क्या सोचते थे। तो लिखना तो आपको वो था और उत्तर का नंबर मिलना था 6, MPPSC में 6 नंबर मिलता है, UPSC में 150 शब्दों के लिए 10 नंबर मिलता है। तो UPSC में आप लिख रहे हैं, मान लीजिए वो 10 नंबर का है, 150 शब्दों में आप लिख रहे हैं और 150 शब्द लिखने के बजाय आपने 120 शब्द लिखे। तो मैं यहां आपको दो चीज बताना चाह रहा हूं। एक तो ये फॉल्स जानकारी नहीं है, गलत नहीं है, अगर किसी ने पढ़ भी लिया। एक और चीज मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको बताने जा रहा हूं। मैं अभी कॉपी चेक कर रहा हूं, रोज मेंस के टेस्ट चल रहे हैं, रोज कॉपी चेक कर रहा हूं। मैं देख रहा हूं कि एक कॉपी को चेक करने में, क्योंकि मुझे कमजोरी भी बताना है ना बच्चे को, मुझे 35 से 40 मिनट लग रहा है एक कॉपी को चेक करने में। जिसको 3 घंटे आप लिखते हैं, मुझे 30 से 35 मिनट उसको चेक करने में लगते हैं। उसका कारण यह है कि आपका लिखा हुआ मुझे समझना भी है और समझने के बाद मुझे आपको सुझाव भी देने हैं। तो सुझाव देने के लिए अगर मुझे केवल नंबर देने होता तो मैं 5 मिनट में चेक कर देता। और वो क्या चेक करता है, जैसे परीक्षक चेक करता है, वहां कॉपी चेक करने वाला 5 मिनट में चेक करके फेंक देता है। वहां उसको क्या क्या करना है 5 मिनट में, 5 मिनट में एक एक प्रश्न को पढ़ करके या देख करके, तो मैं कहूंगा देख करके, वो देख करके नंबर देता है, तो देख करके नंबर देता है, केवल देख करके ही देता है। आप कहोगे नहीं पढ़ करके देता, पढ़ करके देता होता तो मेरी तरह 35 मिनट लगते हैं।
लेकिन चूंकि वो 5 मिनट में चेक कर रहा है, इसका मतलब पढ़ता तो नहीं होगा, कंफर्म है, पढ़ता नहीं होगा। दूसरा, उसका आईक्यू आपके स्कूल के उन 2 टीचर के जैसा है या अंतिम 5 टीचर जैसा है, या बीच के कुछ मिडिल जो नॉलेज वाले लोग मान लें, उस टाइप के लोग थे, उस पर डिपेंड करेगा कि उसको समझ में कितना आता है। शिक्षक भी मनुष्य है, तो उसका समझदारी, 55 साल का शिक्षक है, 50 साल का है कॉपी चेक करने वाला, 60 साल का है, चश्मा लगा हुआ है, सर दर्द होता है ज्यादा अक्षर देखने से, तो उस पर भी डिपेंड करेगा उसका हेल्थ कैसा है, उसको डायबिटीज है, हाई ब्लड प्रेशर है, तो ये सब तो टेस्ट नहीं करता ना UPSC MPPSC के। एकदम स्वस्थ व्यक्ति होना चाहिए, उसको ये नहीं होना चाहिए, उसको हो सकता है उस दिन सर दर्द हो, बुखार हो, उस दिन उसका शुगर लेवल बहुत ज्यादा हो, उस दिन उसका बीपी ज्यादा हो, इनसे भी असर पड़ता है कि वो कॉपी चेक ही नहीं कर सकता, अनफिट होता है वो, क्योंकि वो तो पढ़ने से ही सर दर्द होने लगता है। जिसका पढ़ने से सर दर्द होगा वो तो सिर्फ पेज को देख करके और हैंडराइटिंग देख करके और अंडरलाइन वाली चीजें देख के, बॉक्स आपने कुछ बनाया उसको देख के या फ्लो चार्ट देख करके मार्क्स दे देगा। इसलिए फ्लो चार्ट में लिखना चाहिए ज्यादा से ज्यादा। पैराग्राफ राइटिंग में आप सोच रहे हैं कि कोई पढ़ लेगा, आज के जमाने में किसी को पढ़ाना मतलब कितना मुश्किल काम है। किसी को पढ़ाना मतलब चैलेंज कर रहे हो कि थूक के चाटो <laughs> या मतलब आप पढ़ा नहीं सकते किसी को। और खास करके ऐसे आदमी को जिसकी नौकरी लगी हुई है, हर महीने सैलरी आती है, उसको करियर की कोई टेंशन नहीं है, वो पढ़ेगा? आपको लगता है वो पढ़ेगा? पढ़ने की हिम्मत ही नहीं है किसी में, पढ़ने की आदत ही नहीं है, पढ़ाया नहीं जा सकता उसको। इसका मतलब है कि वो उत्तर को देखता है, देखने से आपका उत्तर दिखता है कि नहीं, ये दिखाना पड़ेगा आपको कि देखने मात्र से आपका उत्तर कैसे दिखेगा। तो वही टू the point approach में लिखना पड़ेगा, खुला खुला लिखना पड़ेगा, पैराग्राफ बदल बदल के जल्दी, छोटे छोटे पैराग्राफ भी देना है तो बहुत छोटे पैराग्राफ देना पड़ेंगे, 2-2 3-3 लाइन के। सूचनाओं को बहुत स्पष्ट रूप से लिखना पड़ेगा और बॉक्स बना के लिखना पड़ेगा, है समझ में? ऐसे फ्लो चार्ट में लिखेंगे, इस तरह से आपको डायग्राम बना करके देना है, ऐसे लिखना पड़ेगा, तो फिर उसके रिजल्ट आएंगे। तो सबसे पहले तो मैंने आपको बताया कि जो खास ख्याल रखना है आपको कि आपका जो कॉपी चेक करने वाला है वो पढ़ने वाला नहीं है, क्योंकि पढ़ने में मुझे खुद को दिक्कत आ रही है, क्योंकि मैं 35 मिनट में उसको अच्छे से चेक कर पाता हूं, फिर मार्क्स को उसको क्या करना है, उसके साथ खाना पूर्ति और है। मुझे तो केवल आपको पढ़ करके और मार्क्स देने हैं और काउंट करके टोटल लगा करके ऊपर लिख देना है। उसको डिजिट्स में भी लिखना है, उसको नंबर्स में भी लिखना है, उसको उसमें भी लिखना है, वर्ड्स में भी। तो डिजिट्स भी लिखेगा वो और वर्ड्स भी लिखेगा। फिर उसको फाइल और काउंटर फाइल भी भरना है। उसके अलावा कॉपी के ऊपर बॉक्स बने होते हैं, आपको पता है, क्वेश्चन नंबर लिखा रहता है और सामने मार्क्स रहते हैं, उसको क्वेश्चन नंबर भी डालने हैं। और फिर हर क्वेश्चन का पीछे जाकर के देखना, पहले वाले क्वेश्चन में कितना दिया था, 6, तो पहले वाले बॉक्स में ला करके वो 6 लिखेगा। फिर दूसरे वाले का फिर अंदर जाकर के उसको देखना है, अच्छा 4.5 दिया हुआ है, 4.5 लिखेगा। फिर उसको वहां आगे अलग टोटल लगानी है, फिर नीचे, और फिर सिग्नेचर भी करने हैं। तो मुझे लगता है कि ये 5 मिनट के अंदर करना है या 7 मिनट के अंदर करना, चलो 10 मिनट के भी अंदर करना हो तो मोटा मोटा जो है ये बहुत बहुत समय लग जाता है एक कॉपी को चेक करने। और ऐसे ऐसे एक कॉपी चेक करेगा फिर दूसरी करेगा, है ना। मुझे तो लिमिटेड कॉपी चेक करनी है, यहाँ पे 30-35 कॉपी चेक करनी पड़ती है ज्यादा से ज्यादा, लेकिन उन लोगों को तो हजारों कॉपियां निपटानी है, तो रोज आना है फिर, तो ये बहुत मुश्किल काम है। तो इस प्रोसेस में आपकी जिम्मेदारी बनती है कि आप अपने उत्तरों को बहुत स्पष्ट रूप से दिखाएं, उसको घिचपिच ना करें, उसको घुमाए नहीं, स्पष्ट लिखें। तो मैं जो उदाहरण दे रहा था आपको टैगोर वाला, उस उदाहरण में क्या होगा, उस उदाहरण में फिर से हम लोग वहीं आते हैं। 10 नंबर का यदि वो सवाल है और आपने 120 शब्द लिखे हैं, 100 शब्द लिखे हैं, 150 लिखने थे और आपने अगर 100 लिख दिए हैं तो आपको जीरो नहीं दे सकता, चाहे उसमें राष्ट्रवाद की बात ना आई हो। क्यों? क्योंकि जमाना कोर्ट का है, आप कोर्ट में कॉपी खुलवा सकते हैं। कोई अगर पीछे ही पड़ गया, अच्छा वकील कर लिया, तो जज तो UPSC MPPSC को बोल देगा ना, सुप्रीम कोर्ट बोल देगा, दिल्ली हाई कोर्ट बोल देगा, आपके स्टेट का हाई कोर्ट बोल देगा अगर स्टेट सर्विस है तो। कॉपी लेके आइए इनकी, MPPSC को ऑर्डर करेगा इनकी कॉपी लेके, और जिसने चेक किया था उसको भी पकड़ के लाना उस दिन, किसने चेक किया था उसको बता सकता है वो, ये जो लिखा हुआ है ये तुम्हारे समझ में आ गया था, ये जीरो किस बात का दिया भाई, 10 रुपया दिया तो 10 रुपए की चीनी दो, 250 ग्राम तो दोगे ना, जीरो थोड़ी कर सकते। तो ये एक प्रकार का स्टूडेंट टीचर का, या यूं कहें कि परीक्षार्थी और कॉपी चेक करने वाले के बीच का एक अलिखित कॉन्ट्रैक्ट है। तो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट लग जाएगा उसके ऊपर एक तरह से, और भी दूसरी धाराएं लग सकती है। अगर वो कॉपी लिखने वाला अगर SC ST का हुआ और चेक करने वाला ब्राह्मण हुआ तो वो एट्रोसिटी तक भी जा सकता है। मामला समझ में आया ना, किसने जानबूझ करके जातिगत दुर्भावना से इसको जीरो दिया, बहुत लफड़ा पड़ सकता है, कुछ भी हो सकता है।
हालांकि कोड लिखे होते हैं कॉपी पे, लेकिन किसी भी हद तक जा सकता है मामला। इसलिए कॉपी चेक करने वाला बहुत तनाव में रहता है, मतलब बहुत ज्यादा तनाव में भी नहीं रहता। भारत है ये, यहाँ तो घोटाले करने में लोग तनाव नहीं करते, कॉपी चेक करने में क्या करेंगे, लेकिन फिर भी काफी हद तक उसको ये पता होता है कि जीरो नहीं देना है, मार्क्स देना है। अब मैं अभी कुछ बच्चों को देख रहा हूं कि उनको कुछ लोग शिक्षा दे रहे हैं कि आपको नहीं आता है तो खाली छोड़ के आइए, क्योंकि अगर आप कुछ लिख के आएंगे तो मतलब अगर वो सही नहीं हुआ तो आप, अरे बड़े अजीब चीज है, खाली कैसे छोड़ के आएंगे? अगर आपने 10 रुपए दिया है तो 10 रुपए की चीनी लेके आओ। बोले नहीं आपने चूंकि 40 नहीं दिए इसलिए वहां से खाली हाथ लौट आइए, आपके पास 40 रुपए नहीं है। 10 रुपए की 250 ग्राम लेके आ जाओ, 40 रुपए का अगर वो 1 किलो देता है तो आप 10 रुपए का 250 ग्राम लेके आ जाओ, खाली क्यों आएंगे? क्योंकि आप ये है कि या तो आप छक्का लगाइए, चौका लगाइए, नहीं तो एक रन तो बनाइए मत। अरे क्यों नहीं बनाएंगे? क्रिकेट में जैसे नो बॉल के मिल जाते हैं, व्हाइट बॉल के मिल जाते हैं बिना कुछ किए, वैसे आपको भी हो सकता है बिना कुछ किए वहां मार्क्स मिल जाए। आप उसका फायदा क्यों नहीं उठाएंगे? क्योंकि ये तो कंपटीशन है, कंपटीशन में सब कुछ जायज है, इसलिए खाली छोड़ के नहीं आना। कई लोग सोचते हैं कि आपको इमेज बनानी, कौन सी शादी कर रहा है वो अपनी लड़की के साथ, अपनी आपकी वहां पे, वहां कोई पसंद थोड़ी कर रहा है, वो कोई अपना दामाद ढूंढने थोड़ी आया है कि ये आदमी सच्चरित्र होना चाहिए, ईमानदार होना चाहिए। अरे ये कॉन्ट्रैक्ट है एग्जाम, यहाँ आपको अपनी इमेज नहीं बनानी है उसके दिमाग में, उससे मार्क्स लेने हैं। अच्छा एक और चीज, कई आदमी ठगा जाते हैं, परीक्षा कॉपी चेक करने वाले कई बार ठगा जाते हैं, मैंने देखा है कैसे ठगा जाते हैं। वो चक्कर में स्टूडेंट की पॉलिसी जो है ना लिखने की, अगर आप, यही ट्रिक है, कई लोग बोलते हैं सर सफल होने की कोई ट्रिक है क्या? ये ट्रिक है, मैं बता रहा हूं ट्रिक है। तो आप कहेंगे आप ट्रिक से पास हो, अरे कैसे भी पास होंगे भाई, ट्रिक क्या होती है? ये तो बुद्धिमानी है। जब आप युद्ध के लिए जाते हैं तो भगवान कृष्ण ने कितने ट्रिक इस्तेमाल किए महाभारत, कई जगह पर उन्होंने ऐसी ऐसी चीजें की है जिनको आप नैतिक नहीं कह सकते कि नीति के ऊपर ठीक नहीं है। अरे भाई जीतना है, ये युद्ध है, कंपटीशन जीतना है हमको, वहां कोई नीति को स्थापना करने के लिए नहीं आया, धर्म की स्थापना के लिए नहीं आया। हमको एग्जाम जीतना है, हमको इमेज नहीं बनानी वहां कि हम उसको प्रसन्न कर लेंगे और अच्छी अच्छी बात लिखेंगे। वो ठगा जाता है। कैसे ठगा जाता है? 10 में से 6 दिए, 10 में से 6.5 दिए, 7 दिए, अचानक से जहां पर कुछ लिखा, जैसे टैगोर वाला आंसर मैंने अभी आपको बताया, 4 नंबर देने पड़ गए। उसको भी मालूम है कि ये पता नहीं, पर इसमें गीतांजलि दिख रहा है, शांति निकेतन दिख रहा है, इतना सा भर दिखेगा और उसको नंबर टिकाना है क्योंकि अगले पेज पे जाना है उसको। तो वो कोई, और अधिकांश लोग तो जब से मोबाइल आया है, जब से व्हाट्सएप चलना शुरू हुआ है, जब से सोशल मीडिया पे टीचर भी आ गया है, उसको हर एक घंटे में, आधे घंटे में अपना देखना है कि मैंने जो डाला था उस पर लाइक्स कितने हैं, अभी मैंने जिसको जवाब दिया था उसका रिजल्ट वो कैसा आया, बच्चे का रिजल्ट आने वाला था। मोबाइल के पास में होने से डिस्ट्रैक्शन बहुत बड़ा है।
और इन लोगों के मोबाइल रखवा लिए जाते होंगे, मुश्किल है, बहुत कम जगह, बहुत कम एग्जाम सेंटर ऐसे हैं जो मोबाइल बाहर रखवाते होंगे, और रखवा भी देते होंगे तो उसको वापस जाके देखना है उधर, इतना समय नहीं होता कि वो इतना ध्यानपूर्वक एक पेज पे गलतियां निकालने के लिए बैठा रहे। और फिर उनका आईक्यू भी कितना है, मैंने अभी आपको टीचर के प्रकार बताया, वो कम आईक्यू वाला होगा तो वो तो देख के निकल जाएगा, उसको लगेगा यही सही आंसर है। मॉडल आंसर कितने लोग पढ़ पाते हैं और कितने लिख पाते हैं और कितने देख पाते हैं, वो नहीं देख पाते। तो मॉडल आंसर बहुत सारे लोग नहीं पता कर पाते। इस तरह से बहुत सारी चीजें जो है वो उन लूप होल्स का आप लोग फायदा उठा सकते हो। और क्या फायदा है ये कि आप वहां से मार्क्स बटोर सकते हो। और 6-7 प्रश्न ऐसे जो आप छोड़ने वाले थे या जिनमें 1-1 2-2 नंबर मिलने वाले थे, वहां आपको 4-4 5-5 मिल जाएंगे। और आपका जब जोड़ होगा तो वो जो 6 प्रश्न है उनमें 24-25 नंबर ज्यादा आएंगे। तो जैसे किसी आदमी का जो बहुत ही ईमानदार है और जिसने बहुत अच्छे से पेपर दिया, उसका टोटल जा रहा है 110, आपका जाएगा 132। 132 यदि एक पेपर में आप 22 नंबर ज्यादा लिया है तो आप तो गेन कर गए, आप तो आगे बढ़ गए दूसरे से। ऐसे 22-22 नंबर, 20-20 नंबर, 18 नंबर अगर आप हर पेपर में कवर करेंगे और 20 का एवरेज निकालिए तो आप तो 7 पेपर, UPSC में 7 पेपर में जाकर के 140 नंबर ज्यादा लाएंगे दूसरों से। रैंक कितना उछल जाएगा आपका, रैंक कितना ऊंचा आ जाएगा। ऐसे आपको उत्तर निकालना और उत्तर बनाना है, छोड़ना कुछ है नहीं, थोड़ा बहुत तो उसमें कुछ न कुछ लिखना ही है। जितना कंट्रीब्यूशन करेंगे उतने मार्क्स मिलेंगे। स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ानी है तो बहुत फास्ट लिखने की आदत करनी पड़ेगी आपको, क्योंकि आप चूंकि प्रश्न नहीं छोड़ने वाले, सारे प्रश्न अटेम्प्ट करने हैं। अगर आपके लिखने की आदत नहीं है तो आपको लिखना ज्यादा पड़ेगा। कंटेंट की क्वालिटी निश्चित रूप से अच्छी होनी चाहिए, लेकिन बाद में जो कुछ भी होगा वैसा ही कंटेंट आप लिखेंगे। तो इसकी शुरुआत आपको अभी से करनी चाहिए, क्योंकि किसी भी विषय पे ऐसा लिखने को आ सकता है। देखिए, कभी कभी कोई प्रश्न ऐसा हो सकता है कि जिसके बारे में कोई हवा ही नहीं लग रही, तो उसको छोड़ना चाहिए। कौन सा प्रश्न छोड़ना चाहिए? कोई ऐसा प्रश्न है जैसे मरकोसुर है, तो जो लोग मरकोसुर के बारे में बिल्कुल नहीं जानते, ये कोई असुर वो नहीं है पौराणिक वाला, मरकोसुर जो है ये एक आर्थिक संगठन है, इकोनॉमिक कोऑपरेशन के लिए है। तो जो लोग मरकोसुर के बारे में बिल्कुल नहीं जानते कि है क्या, जिसको ये भी नहीं पता कि ये आर्थिक संगठन है, ये इकोनॉमिक कोऑपरेशन की चीज है या रीजनल कोऑपरेशन है, वो तो उसको तो छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर वो मरकोसुर लिखेगा, उल्टा सीधा कुछ लिख देगा कि भगवान शिव ने इसको श्राप दिया था और फलाना ऐसा कुछ, है ना, जैसे ताड़कासुर हुआ, जैसे बकासुर हुआ, वैसा अगर आपने मरकोसुर के लिए कुछ लिख दिया तो लफड़ा पड़ जाएगा, है ना। कई लोग ऐसी गड़बड़ कर जाते हैं, तो वो फिर डेफिनेटली इतना ब्लफ नहीं चलता। तो ये तो आपको छोड़ना पड़ेगा। लेकिन अगर आपको थोड़ा भी हवा लगती है, थोड़ा सा भी समझ में आता है कि ये क्या है, तो उसको लिखिए, अटेम्प्ट जरूर कीजिएगा। बहुत ज्यादा प्रेस्टीज और इमेज और उसके चक्कर में मत पड़िए। ऐसा नहीं होता कि वो नाराज हो जाएगा तो सभी में कम कर देगा, ऐसा इतनी फुर्सत भी नहीं होती किसी को बदला लेने की। और किसी को बहुत ज्यादा आपने इंप्रेस कर दिया तो वो आपको फायदा ही फायदा देगा, इतनी फायदा देने की फुर्सत भी नहीं होती। ये बिल्कुल प्रोफेशनल रिलेशन है। आप गिव एंड टेक वाला है, आप 10 रुपया देंगे वो 250 ग्राम देगा, आप 40 रुपया देंगे वो 1 किलो देगा, उस टाइप से। थोड़ा बहुत कम ज्यादा हो सकता है तोल में, लेकिन बहुत ज्यादा अंतर नहीं आता, ठीक है। तो एक प्रोफेशनल रिलेशनशिप है, यहाँ गुरु शिष्य परंपरा नहीं है। यहाँ ऐसा नहीं कि आप शिक्षक को बेवकूफ बना रहे हैं तो छड़ी लेके आ जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये रिलेशनशिप गिव एंड टेक वाली है, आप दीजिए वो देगा, हो गई, लेना और देना है, सीधा सीधा है। उसको भी आपसे कोई दुश्मनी नहीं है और बहुत ज्यादा अनुराग भी नहीं है। तो एक तो ये दिमाग में क्लियर कर लेना है, क्योंकि भटकाव बहुत ज्यादा है, लोग भटकाएंगे बहुत, कई लोग सफल व्यक्ति भटकाएंगे कि वो सफल है इसलिए, सफल वो किन्हीं दूसरे कारणों से हो सकता है, और उसको भ्रम भी है। कई बार जो पहली बार में 21 साल की उम्र में जो टॉपर बन जाते हैं उनको पता ही नहीं चलता, वो समझने लगते हैं UPSC बहुत समझदार संस्था है और उसमें जो कॉपी चेक करने वाले सब बुद्धिमान और बहुत अच्छे और ईमानदार लोग हैं, क्योंकि मुझे सिलेक्ट किया है, है ना, तो उसको ये लगने लगता है। तो जो असफल होता है वो बिल्कुल ही गाली देने लगता है कि सारे चोर हैं, सब बेईमान हैं, सब भ्रष्ट हैं, मुझे फेल कर दिया है, है ना। और जो सफल होता है वो सबको अच्छा मानने लगता है। तो जो सफल व्यक्ति है वो बोलता है नहीं नहीं, वो UPSC को बिल्कुल बेवकूफ नहीं बनाना, बिल्कुल ऐसे नहीं करना, वो बहुत समझदार हैं, बहुत तेज हैं, UPSC में चेक करने वाले बहुत अच्छे होते हैं, इंटरव्यू वाले बहुत अच्छे होते हैं। उसने फेस ही नहीं किया ना बेकार आदमी को। अगर वो उसका कमरा ये नहीं होता रामलाल का, श्यामलाल वाले कमरे में जाता इंटरव्यू देने के लिए तो समझ में आ जाता है कि क्या चीज है, है ना। रामलाल ने तो अच्छे नंबर दिया, श्यामलाल के कमरे में जाता तो निपटा देता आपको। तो बस वो 10 कमरे थे, चपरासी पकड़ के कौन से कमरे में घुसा दिया आपको। चपरासी चलता है आपकी फाइल ले लेके आगे की तरफ और आप पीछे पीछे चलते हो। अचानक से जिस कमरे के सामने वो रुक जाता है, <laughs> हालांकि उसको बताया जाता है कौन से कमरे का चपरासी है वो, तो ऑलरेडी वो चला भी उसी कमरे से था इसलिए वहां जाके रुक गया, लेकिन आपको तो नहीं पता कि ये कहाँ जाके रुकेगा। उस कमरे के सामने जाके वो जैसे ही रुका कि वही आपका कमरा है और उस कमरे के बाहर जो नेम प्लेट लगी है वही आपका चेयरमैन है और उसी का इंटरव्यू होना। ऐसे 10 कमरे हैं, किसी एक कमरे में जाने से 70% मार्क्स मिलते हैं, किसी एक में जाने से 60% मिलते हैं, किसी एक में 40 मिलते हैं, किसी किसी को 30% ही मिलते हैं। तो अलग अलग व्यक्ति हैं। आपके यहाँ पे भी आपने टीचर अलग अलग देखे हैं कि कभी कभी जो कोई टीचर आता है तो वो बहुत अच्छे मार्क्स दे जाता है, खराब लिखते हैं तब भी अच्छे मार्क्स दे जाता है। और कभी कभी बहुत अच्छा लिखने पर भी कुछ टीचर कंजूस होते थे, वो देते ही नहीं थे, मार्क्स ही नहीं देते थे, है ना। वो दूसरे टीचर ने 48 दिए हैं और वो 29 देते थे। एक टीचर ऐसा भी होगा जो केवल 23 देता था, वो भी याद होगा आपको। कितना अच्छा कर लो, वो शाबाशी देता ही नहीं कभी, उसका चेहरा भी फ्लैट ही होता है, एक्सप्रेशन भी नहीं देता, और उसको मजा भी नहीं आता किसी चीज में, एक्सीलेंट भी नहीं बोलता, तारीफ भी नहीं करता, मार्क्स भी नहीं देता। ऐसे टीचर भी होते हैं। तो ये सब अलग अलग है, ये आपका गेम्बल है, ये इंटरव्यू में होता है, यही आपकी कॉपी के साथ होगा। दूसरा एक लक और होता है कि आपकी कॉपी से पहले किसकी कॉपी आई है उस पर भी डिपेंड करता है, वो अपेक्षाएं बढ़ा देता है। कोई रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में इतना अच्छा कुछ लिख गया, इतना अच्छा लिख गया, दूसरी कॉपी वाले ने भी ठीक ठीक लिखा, तीसरे वाले ने भी ठीक लिखा। अब आप वैसा साधारण लिख दोगे तो पनिश हो जाओ। पनिश होने से मतलब 2 नंबर मिलेंगे जहां 4 मिल सकते थे। 3-4 लोग छोड़ रहे थे रविन्द्रनाथ टैगोर के ऊपर, एक थोड़ा खास नहीं लिख पा रहा था और आप 10 लाइन बढ़िया से लिख गए, ठीक ठीक ही लिख गए, उसमें राष्ट्रवाद वाली बात नहीं लिखे, लेकिन उसने उसको 2 दिए थे तो आपको 4 4.5 देना उसकी मजबूरी है। तो आपके पहले किसकी अच्छी कॉपी है ये आप पे, आप जो है इस पे ये आपके ऊपर नहीं है। इसलिए कई लोग जो है सेंटर का चूज करते हैं, रीजनल वाले सेंटर लेते हैं, दिल्ली को सेंटर नहीं बनाते। दिल्ली में ज्यादा कंपटीशन होता है, ज्यादा कोचिंग्स हैं, ज्यादा लोग, तो दिल्ली को सेंटर नहीं लेके लोग भोपाल और ऐसी जगहों को सेंटर के तौर पे लेते हैं, क्योंकि यहाँ जो लोग सेल्फ पढ़ाई करने वाले और स्ट्रगल करने वाले लोग ज्यादा हैं। ऐसे में कॉपी जो है वो इंटेलिजेंट टॉपर की कॉपी आने के चांसेस बहुत कम होते हैं। तो ऐसी ऐसी कैलकुलेशन भी कुछ लोग करते हैं मेंस के समय में, आप भी कर सकते हैं। भोपाल अच्छा सेंटर है, भोपाल में काफी लोग पसंद करते हैं, भोपाल में एग्जाम देना पसंद करते हैं। खैर, तो ये मेंस की कुछ छोटी चीजें हैं जो प्रारंभिक जानकारियां हैं, जिनमें आप मेंस में उत्तर लिखने से पहले इन चीजों की सावधानियां रखेंगे और इन सब चीजों को बताने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा मैंने आपको बताया था कि कुछ ऐसी चीजें हैं जो आप बहुत अच्छे से लिख सकते हैं प्रेजेंटेशन के तौर पर। प्रेजेंटेशन कैसे करना है, तो प्रेजेंटेशन जितना ज्यादा, कुछ बच्चों को मैंने देखा है 5-5 6-6 अटेम्प्ट हो गए उनके, लेकिन अभी तक उन्होंने अपना प्रेजेंटेशन नहीं सुधारा। मेरे पास कल भी 1-2 बच्चों की कॉपी आई थी, सर इस बार 6वां अटेम्प्ट है, इस बार लास्ट है, कुछ कर दीजिए, कुछ सुझाव दीजिए। पेरेंट्स के भी फोन आते हैं कि सर इस बार तो कुछ सुझाव दीजिए, लेकिन वो बच्चा चेंज ही नहीं करता, लिखने के पैटर्न में कोई चेंज नहीं करता, वैसे ही लिखता है। उसको लगता है कि मेरा ज्ञान बढ़ता जा रहा है। देखिए ज्ञान व्यान आपके पास ही धरा रह जाएगा अगर आपने प्रेजेंट सही से नहीं किया तो। प्रेजेंट कर, जो आपको ज्ञान आया है उसको आप प्रेजेंट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट है।
आपको ज्ञानी नहीं होना है, लंबे चौड़े तैयारी करके 3-3 4-4 साल, 5-5 6-6 साल, 7-7 साल तैयारी करके कोई ज्ञानवान बन करके सिलेक्ट नहीं हो सकता। ध्यान रखिए, ज्ञान से आप सिलेक्ट नहीं होंगे, प्रेजेंटेशन से होंगे। जो ज्ञान आपके पास आया है उसको आप प्रेजेंट कर पा रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं, उस पर होगा। एक व्यक्ति को मध्य प्रदेश के केवल 16 जिलों के नाम याद है और एक व्यक्ति को पूरे 55 जिलों के नाम याद है। अब जब मध्य प्रदेश की प्रशासनिक संरचना पूछी कि एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप बताइए मध्य प्रदेश का, तो एक व्यक्ति ने क्या किया कि संभागों के नाम लिखने के बजाय संख्या लिख दी, डिस्ट्रिक्ट के नाम लिखने के बजाय डिस्ट्रिक्ट की संख्या लिख दी, और ऐसे करके खानापूर्ति करके पूरा आंसर बना दिया, जबकि उसको नाम याद थे जिलों के, बल्कि 55 ही जिलों के नाम याद थे, सारे संभाग के नाम याद थे, लेकिन नहीं लिखा उसने। और ऐसे करके बता दिया ये संभाग हैं, इतने संभाग हैं और इतने जिले हैं, ये पूर्वी क्षेत्र में, ये पश्चिमी क्षेत्र में, इस टाइप से उत्तर लिख करके वो आ गया। एक व्यक्ति को 12 जो संभाग हैं टोटल, उसमें से 6 के नाम याद है और 55 जिलों में से उसको केवल 20 जिलों के नाम याद है मान लीजिए। तो उसने 6 तो संभाग के नाम लिख दिए और 20 जैसे कि लिख दिया, उदाहरण के लिए ये जिले हैं, ऐसा कर दिया, और उनको खड़ा लिख दिया। लिखने में भी कॉमा में लिखता तो 2 लाइन हो जाता, 3 लाइन हो जाता, उसने खड़ा लिख दिया ऐसे, कॉपी भरने के लिए लिख दिया। चलो, काफी जगह होती है कॉपी में, MPPSC में तो खूब होती है, UPSC में लिमिटेड जगह है, क्योंकि प्रश्न ऊपर लिखा हुआ रहता है, नीचे स्पेस दिया हुआ, उसी में आपको अपना आंसर लिखना है। अब ऐसा कर दिया, सप्लीमेंट्री शीट नहीं मिलती अब, MPPSC में भी नहीं मिलती अब सप्लीमेंट्री शीट का आपका, अब आप जो शीट मांगेंगे तो नहीं मिलेगा अब आपको। तो MPPSC में भी इस तरह से जगह तो स्पेसिफिक नहीं है, लेकिन शीट जो है वो एक दे दी है, अब आपको एक्स्ट्रा नहीं मिलेगी, और वो खाली बहुत रहती है, आधे से ज्यादा खाली रह जाती है, 99% बच्चों के आधे से ज्यादा खाली रह जाती है। तो आप तो सीधा खड़ा लिखिए, चाहे 20 जिले लिखे हो, वो इंप्रेशन डालता है, वो वजन होता है, वो मार्क्स ले जाएगा। दूसरा व्यक्ति ज्यादा स्पेसिफिक लिख रहा है लेकिन उसको मार्क्स नहीं मिलेंगे, क्योंकि यहां प्रदर्शन है, यहां आपको दिखाना है। जैसे पुराने समय में जो लड़की को देखने आते थे तो कैसा होता था, वो संगीत भी गा के सुनाती थी, कुछ बना के भी ले जाती थी लड़के वालों के सामने। तो जो भी कुछ आपको और भी बहुत सारी चीजें आई है, लेकिन आप 5 बजे लड़के वाले चले गए, 2 बजे आए थे, उस 2 से 5 में आपने दिखा पाए तो रिजेक्ट करके चले जाते हैं कई बार, जबकि आपको तो उससे 100 गुना ज्यादा आता था, लेकिन आपने तो दिखाया नहीं। तो उस 3 घंटे में ही आपको सब कुछ दिखाना है। जो भी आता है आपको, जो भी कला है, जो भी डिग्रियां हैं आपकी, जो भी नॉलेज है, वो उसी में दिखाना है।
तो आप अपने उस आंसर में वो चीजें दे पाते हैं कि नहीं दे पाते हैं, जितनी भी है। आप क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है उससे छोड़िए, ज्यादा से ज्यादा सीक्वेंस को पकड़ लीजिए, जो मैंने आपको पौधे के भाग के हिसाब से बताया था, सीक्वेंस को पकड़ लीजिए, लेकिन उस 3 घंटे में देना है आपको। अगर आप देने में कामयाब हो गए तो आप बन जाएंगे, नहीं हुए तो आप बाहर हो जाएंगे। यही गेम है और ये पूरा का पूरा प्रोफेशनल है, ध्यान रखें। इसमें इमोशनल नहीं होना है कहीं पे भी, क्योंकि इमोशनल टच नहीं होता कि आप कितने अच्छे व्यक्ति हैं, कितने अच्छे दिखते हैं, कितना अच्छा बोलते हैं, या यहाँ लिखना है और लिख करके आपको प्रेजेंट करना है। लिख करके जब अच्छा प्रेजेंट करना है तो बहुत अच्छे से प्रेजेंट करिए। हेडलाइन डालनी है तो हेडलाइन बहुत अच्छे से डालिए। अगर आपको बॉक्स में लिखना है तो बॉक्स में लिखिए, ट्रायंगल बना के लिखना है ट्रायंगल में बना के लिखिए, एक त्रिकोण बना के लिखना है उसमें लिखिए, ठीक है। और जैसे महावीर की शिक्षा है तो उसमें त्रिरत्न लिखना है आपको, तो कई लोग ऐसे बना लेंगे महावीर की शिक्षा है, फिर 3 ऐसे बना देंगे और ऐसे लिख देते हैं। कई लोग ऐसा त्रिकोण बना देते हैं, ऊपर छोटी वाली शिक्षा, फिर दूसरी, फिर तीसरा रत्न। ऐसे पंच महाव्रत हैं। ये सब मैं बोल रहा हूं, ये तो सब प्रश्न आते ही हैं, पक्के प्रश्न हमेशा ही आते हैं। बल्कि कुछ प्रश्न तो मैं यहाँ बोल रहा हूँ वो सीधे सीधे आएंगे ही आएंगे। MPPSC तो मतलब पेपर आउट ही समझो, पूरा सिलेबस पूछता है, यानी जो कुछ सिलेबस में लिखा है वो सब आपको रटना ही है, लिखना ही है, उसमें कोई इंपॉर्टेंट जैसा भी नहीं है। अचानक से सरप्राइजिंग पेपर कुछ आना ही नहीं है। सरप्राइजिंग आता है UPSC में, जिसमें पेपर देखने की भी इच्छा होती है कि पेपर कैसा आएगा। MPPSC तो मैं आपका फिक्स ही बता दूं पहले से ही क्या है, वही है, वही जाके लिखना है आपको, अलग से कोई सरप्राइजिंग कुछ होता ही नहीं है। यानी आपकी अगर पहले से प्रैक्टिस है तो आप बन गए, नहीं है प्रैक्टिस तो आप बाहर हो गए, सीधी सी बात है। उसमें तो फिक्स ही है, पेपर आउट ही समझो, पेपर आउट करने की जरूरत ही नहीं है। पूरा सिलेबस पूछता है, हर सिलेबस के हर पार्ट से कुछ न कुछ पूछता है, तो आपको पूरा सिलेबस आंसर के तौर पर लिखना आना चाहिए, आप कर लेंगे। तो मुझे लगता है कि आप बहुत अच्छे से समझे होंगे कि कैसे हमको उत्तर को डिजाइन करना है, आंसर को कैसे डिजाइन करना है। तो ये कला है, इस कला को जो जितने अच्छे से, जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे मैंने आपको कोट बताया कि कोई कोटेशन लिखेंगे आप, कथन लिखेंगे, डेफिनेशन लिखेंगे, बुक का नाम लिखेंगे, कोई नारा है, स्लोगन है, वो लिखोगे, उसको हमेशा इन्वर्टेड कामा में बंद करके और अंडरलाइन करके लिखिए, हाईलाइट कीजिए। जिन चीजों को पढ़ने के लिए आपको समय लगा है, मेहनत की है, ऐसी चीजों को हाईलाइट करना सीखो। आसानी से आपको नहीं मिली है, आपने बहुत मेहनत की है उसके लिए, रटना पड़ा है आपको, रात रात भर बैठना पड़ा है, ऐसी चीज को आप ऐसे सहज रूप से कैसे दे देंगे?
उसको काउंट कराइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत मेहनत से बनाई गई है। आप कोई खाना बनाते हैं और कोई डिश अगर बहुत इंपॉर्टेंट होती है तो उसको अलग से कटोरी में रखते हैं, अलग से ले जाते हैं, उसके लिए कमेंट भी करते हैं, साथ में बोलते भी हैं कि इसमें हमको बहुत मेहनत लगी है, बहुत टेस्टी, इसको जरूर खाइएगा, बल्कि इसको पहले खाइए। परोसने वाले की भी कला होती है ना, कौन सी चीज को कैसे परोसना है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था कि कई बार आपके घर में कोई चीज ज्यादा बनी है और ज्यादा लोगों को खाना खिलाना है तो उसको पहले परोसा जाता है ताकि वो खत्म हो जाए, और जो चीज बहुत कम परोसी है वो खाना लगभग खा चुका होता है तब उसको दी जानी चाहिए ताकि और कोई डिमांड ना करे, नहीं तो शर्मिंदा होना पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा ना कि अब ये तो इतनी बनी थी। बल्कि आप उनको लास्ट में ले जाएंगे, कहेंगे अरे ये तो हम भूल ही गए, आपने खाना तो खा लिया लेकिन ये जरूर टेस्ट कीजिए। <laughs> तो वो थोड़ा थोड़ा दे दीजिए उसको टेस्ट कराने के लिए, वो भी कहेंगे हाँ हाँ ये तो बहुत अच्छा बना था, ये आप कैसे भूल गए। <laughs> तो ठीक है, इतना ही बना था, टेस्ट भी हो गया और आप शर्मिंदा होने से भी बचे। ये जैसे परोसने की कला है, वैसे आपको अपने उत्तर में अपने ज्ञान को परोसने की भी कला आनी चाहिए। कौन सी चीज कहाँ देनी है, कब देनी है, कितनी देनी है, ठीक है। ये प्रेजेंटेशन की कला यदि आप में आ गई तो मुझे लगता है कि आप विजेता हैं और आप जीत जाएंगे और आप सफल हैं। और ये नहीं आई तो आप ज्ञानवान होने के बावजूद भी बाहर हो जाएंगे। तो नॉलेज होने के बाद भी बहुत बच्चे बाहर हो जाते हैं, बहुत सारे बच्चे, क्योंकि उनके पास वो ट्रिक नहीं है, वो कला नहीं है, वो प्रेजेंटेशन का पावर नहीं है, और सही बात तो ये है कि उनको किसी ने सिखाया नहीं है, इस वजह से बात। तो हम लोग बहुत सारी फैक्चुअल पार्ट भी देखेंगे, कंसेप्चुअल पार्ट भी देखेंगे, ज्ञान की परिपक्वता भी देखेंगे, हार्डवर्क भी करेंगे, मेहनत भी करेंगे, अर्जित करने की कोशिश भी करेंगे, नई नई चीजें भी सीखेंगे और रेगुलर नियमित अध्ययन भी करेंगे, लेकिन साथ साथ प्रदर्शन भी बहुत अच्छा करेंगे। प्रदर्शन बहुत मायने रखता है। कई लोग नेट प्रैक्टिस तो बहुत करते हैं, खूब करते हैं, लेकिन ओरिजिनल मैच में जाकर के गच्चा खा जाते हैं। नेट प्रैक्टिस तो बहुत पसीना बाहर रहते और बहुत फिटनेस थी और सब कुछ था, लेकिन उसमें जाकर के गच्चा खा गए। नहीं, हमको प्रदर्शन में वो भी आना चाहिए, हमको दर्शकों का दबाव झेलना भी आना चाहिए, क्योंकि दर्शकों के होल्ले के बीच में कैसे हमको रन बनाना है, कैसे बैटिंग करना है, कैसे बॉलिंग करना है, तो वो मैनेजमेंट भी आना चाहिए। तो मुझे लगता है कि मुख्य परीक्षा पूरी तरह से एक प्रबंधन कला है और उस कला में हम कैसे सफल होंगे इसके गुर जो है आप लोग सीखते रहेंगे। तो आज उसी श्रृंखला में हम लोगों ने ये बात की। चलिए आगे भी ऐसी बात हम लोग।